एक दिन जौनपुर नमग गाउं में एक टैक्सी आया उस टैक्सी में से एक औरत अपने बच्चे के साथ उतरी उस ने उस गाउं में एक घर किराय पर लिया और फिर उस ने उस गाउं के बजार में पानीपुरी का धन्दा शुरू किया तो भी एक आदमी वहाँ पहुचा वह आदमी अवरत से कहता है तुम कौन वहान इससे पहले तुम्हें कभी नहीं देखा है भाई साब मेरा नम चमपा है और ये मेरा बेटा है हम पास वाले गाउं के रहने वाली हूँ मेरे पती ने बहुत उधार लिया था और राचानक उनकी एक स्टिडेंट हो गया और उनकी मृत्ति हो गई गाउं के उधार वाले हमें परसान करने लगे इसलिए में घर बेचकरी आ चली आई और ये देखिये पाने पूरी के अधंधा कर रही हूँ में किन्तु बन क्या कालिया जानता है कि तुम यह धंधा कर रही हो पर भाई साहिब में किसी कालियो को नहीं जानती तुम कालिया को नहीं जानती तुम यह कालिया के बारे में बताना बहुत जरूरी है कालिया यहां का बहुत डेंजर आदमी है वह यहां के हर वियापारी से पैसा सुलता है अगर कोई पैसा देना बन कर दे तो वह नो तो मारता है और नो भागाता है वह बहुत बदनाम करता है कि लोग यहां से खुद भाग जाते है वह इस गाह में किसी से नहीं डरता है लेकिन उस कोका कोला वाले दुकंदार मनमहन से डरता है लेकिन उनसे क्यों डरता है? क्योंकि कोको कोला का दुकंदार मनमहन कालिया का बड़ा भाई है मनमहन के सामने कालिया का नहीं चलता और मनमहन कालिया के मामले में नहीं पड़ता इसलिए कालिया आजकल बहुत उछलने लगा है तो अभी कालिया वहाँ पहुचा कालिया पानी पूरी के ठेले के पास आकर क्यो औरे मेरे बारे में बता रहा है अरे तुम मेरे बारे में क्या बताएगा मैं खुदी बता दे रहा हूँ देखो बहान मेरा नाम कालिया है अगर तुमें यहां धंधा करना है तो मुझे पैसा देने होंगे अगर माना कर दिया तो मैं चूप नहीं रहूंगा भाईया मैंने तो धंधा आज शुरू किया है मेरे पास आपको देने के लिए पैसे नहीं है आप चाहे तो ये पानी पूरी खा कर जाएए कलिया मान गया और चमपा का पानी पूरी खा कर चला गया और कलिया रोज रोज आकर चमपा से पैसा सुलने लगा एक दिन कलिया चमपा के पास आया और उनसे पैसा मांगने लगा तब चमपा भाईया आज मेरे पास पैसा नहीं है आज मुझे इपने बेटे का स्कूल का फिस जमा करना है अरे तुम फिस भरो या न भरो तुम मुझे बल रहे हो, मैं देखता हूँ कि तुम लोग यहां धांदा कैसे कर रहे हो। पानी पूरी बनाने के लिए आपके पास कोई समयगरी नहीं हो, लेकिन मेरे पास एक उपाय है। नहीं बोलता हूँ, इसलिए दिन प्रती दिन उनकी हरकते बढ़ती जा रही है। मैंने जैसा कहाई आप कोको कोला पानी पूरी बेचो, जब पैसा हो जए तब तुम मुझे पैसा दे देना। चमपा मान गई और पानी पूरी में कोको कोला डाल कर बेचने लगी। कोको कोला पानी पूरी खाने के लिए लोग देवर दूर से आने लगे। कुछ ही दिनों में चमपा का धंधा अच्छी तरह से चल रहा था। क्योंकि कालिया का बाड़ा भाई मनमोहन कोको कोला सपलाई करते थे। इसलिए कालिया चमपा को कुछ नहीं बोलता था। लेकिन कालिया अंदर ही अंदर जल रहा था। कि उनके खिलाप जाकर चमपा का धंधा खूब चल रहा है। उसने अपने आद्मियों से कहका चमपा का ठेला तोड़ने का वादा किया उसने अपने आद्मियों को भेजा वे चमपा का ठेला तोड़ने वाले थे तब तक मनमहन ने वहां आकर सब को भागा दिया ये सब कालिया पेंड के पीछे चुप कर देख रहा था मनमोहन जाकर उन्हें पकड़कर लाया और कालिया को खूब मारा मने इतने दिन चुप बैटा था ये सोच का कि तुम किसी ना किसी दिन सुधरेगा लेकिन आज तुमने एक औरत को मारने के ठान ली उस दिन से कालिया बदल गया उसके अबास से वह किसी से भी पैसा नहीं असुलता था